सब्कारा केब अब में भाइस दियंगा के रोठेफ में और अब एक जीप ले जाने में सब्सक्राइज भाइए कि अब चाहिए आहां। अब गया मैं अब गया ओके तो सैम यहाँ पे गिर चुका है तो दूसरा वाला बचा रहा है उसे जल्ली से मैंने पकड़ लिया है फटा फट से अब यह को दुबारा से जीप में बैटना है और गाई जीप के अंदर ने एक ऐसी मशीन लगी पड़ी है रसी है जो वो अपने आपको खीचती है तो मैं उसको कोशिश करूँगा कि जली से जली मैं से उपर की तरफ ले जाओ नहीं तो यहां से हमें गिरने में ज़्यादा टाइम नी लगए और उपर से पत्थर गिरे जा रहे हैं जली जली आराम राम से तो नीचे दिये वे लाइक के बिटिन को तो पारा मत भूलेगा है सभी की सभी आ गए गए गई यह हुई ना बाद पहुच गए चलो बाई साब लेकिन सच में फट गई थी अब इसे हलका से उपर लाते हैं और यहां पे बाईस मेरे को यह सारी की सारी रसिया खोल लेनी है और उसके बाद हमें यह वारा ब्रिज पार करना है यह वारा ब्रिज इस रसियों से भी डेंजर रहा है चलो यह रसिय अपने आप फोड़ लो जाएगी क्योंकि वो पूरी की पूरी चेंसो है समझ सकते हो अब जली से काम करते हैं जली से हम गाड़ी में बैठते हैं और यहां से निकलते हैं ब्रिज के साइट से तो वो वाला ब्रिज गाईज हमें पार करना है और यह ब्रिज अब भी जो काम हुआ उससे ज़दा डेंजर है क्योंकि यह तूट जाता है कभी भी समझ नहीं आता, यहां से जम्प करानी पड़ेगी गाड़ी ओके, बहुत सही, क्या जम्प लगाई है, मज़ा आ गया यह पूरा ब्रेज देखो हिल रहा है, गल्ट लेवल भाई गल्ट लेवल हिल रहा है मुझे बस यह थोड़ा सा रास्ता पार करना है ब्रेज का बस कर जाओं आराम से हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, ओ गया बाई साब, सीरिसली पड़ गई थी, बट कोई चक कर दी है अब मेरे को न, यहां से सीधा नीचे की तरफ जाना और गाईस, इस वाली वीडियो का सेकंड पार्ट भी ज़रूर आएगा तो में को बताना जरूर कमेंट में किस किस को इस वीडियो का सेकंड पार्ट चाहिए तो अभी मेरे को स्टावर के अंदर गुसना पड़ेगा सबसे पहले एक रास्ता ढूणना है, ओके तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, पत्थर पे तो मैंने वो पढ़ लिया है, बट मेरे को सैम का पीछा करना है, तो सैम आगे की तरफ भाग रहा है और गाईस, मैं यहाँ से, ओके तो मेरे को यहाँ पे नीचे कुछ दिखा है एक और बार मानना है, मेरे को फटा फट से, एक और बार मारूँगा है, ढखा बहुत साही, बहुत साही तोड़ दिया मैने पूरा का पूरा गेट चलव मेरे को यहाँ से निकलना है, फटा फट से परियार गया